नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रदीप चौहान। बात समझनी है तो पूरी सुननी होगी। दोस्तों, आज महाराष्ट्र का और झारखंड का दूसरे चरण का चुनाव प्रचार थम गया। अब सीधा परसों 20 तारीख को वोटिंग होगी और 23 तारीख को नतीजा आपके सामने होगा। साथ ही इस साल का जो चुनावी मेला है वो भी खत्म हो जाएगा। अब इसके बाद अगले साल की शुरुआत में आपको दिल्ली दिखेगा और उसके बाद साल के आखिर में बिहार की रौनक आपको दिखाई देगी। लेकिन महाराष्ट्र बड़ा इंपॉर्टेंट था। लोकसभा चुनाव के बाद अगर किसी की नज़र थी तो वो महाराष्ट्र के चुनाव पे थी, क्योंकि महाराष्ट्र एक ऐसा राज्य है जहां यूपी के बाद सबसे ज़्यादा सांसद आते हैं, सबसे बड़ा राज्य है। हरियाणा बीच में हुआ, अलग बात है। इस बार चुनाव आयोग ने जरा सरकार के लिए आसान कर दिया काम, अलग-अलग चुनाव कर दिए, वरना हरियाणा और महाराष्ट्र एक साथ होते थे। हरियाणा बीजेपी जीत गई, कैसे जीती वो अलग कहानी है, लेकिन महाराष्ट्र को लेकर बड़ी नज़र है सबकी, क्योंकि महाराष्ट्र एक ऐसा राज्य है जो पार्टी वहाँ जीतती है उसको एक बहुत बड़ा सपोर्ट मिलता है, आर्थिक जो सहायता वहाँ से, एक फाइनेंशियल सपोर्ट जो उस राज्य से मिलता है और कहीं से नहीं मिलता। और इस वक्त आपको मालूम है कांग्रेस को और इन इनफैक्ट पूरे इंडिया गठबंधन को बहुत सख्त ज़रूरत है फाइनेंशियल हेल्प की, क्योंकि चुनाव लड़ने के लिए इन पार्टियों के पास अब पैसा भी नहीं बचा है। कांग्रेस के तो अकाउंट भी अभी तक सीज है। तो इसी लिए आज महाराष्ट्र का जो इस बार का चुनाव है वो बहुत अलग सा दिखाई दे रहा है। इस बार जो जानकार है वो कहते हैं कि महाराष्ट्र का ऐसा चुनाव पहले कभी नहीं देखा गया। एक तो है कि पहली बार इतिहास में ये हुआ कि छह बड़ी पार्टियां आमने सामने खड़ी हैं महाराष्ट्र में, छह पार्टियां, उसके अलावा दो तीन छोटी छोटी पार्टियां आप मान के चलो तो हर विधानसभा चुनाव में कहीं पांच कोणीय कहीं छह कोणीय मुकाबला देखने को मिल रहा है। दूसरा, महाराष्ट्र में ये पहली बार हुआ है कि कोई मुद्दा ऐसा मुद्दा नहीं है जो पूरे राज्य में काम कर रहा हो, बल्कि स्थानीय मुद्दों के हिसाब से हो गया, लोकलाइज मुद्दे हो गए हैं सारे के सारे, और अलग-अलग क्षेत्र के अलग-अलग मुद्दे हो रहे हैं। और तीसरा सबसे अहम मुद्दा यही कि इस बार माना जा रहा है कि महाराष्ट्र चुनाव में बहुत से लोगों के पॉलिटिकल करियर खत्म होंगे और बहुत से लोगों के शुरू होंगे। तो ये सारी चीज़ों को देखते हुए चुनाव प्रचार जाहिर सी बात है कि दोनों तरफ से ज़ोरदार हुआ। लेकिन अगर पिछले आखिरी एक हफ्ते को अगर आप देखें, आखिरी तीन चार दिन को देखें, तो जो क्रिकेट में जिसको स्लॉग ओवर कहते हैं, तो वो स्लॉग ओवर अगर राजनीति के स्लॉग ओवर देखें चुनाव प्रचार का, तो इंडिया गठबंधन ने महा जो महायुति है या महाविकास अघाड़ी ने महायुति को चारों खाने चित किया है। अगर आप इंडिया गठबंधन कहें तो झारखंड भी आ जाता है, अगर झारखंड को ले तो इंडिया गठबंधन ने बीजेपी और उसके सहयोगियों को चित किया है। झारखंड हो महाराष्ट्र हो, पिछले चार पाँच दिन से जिस तरह से महाविकास अघाड़ी और इंडिया गठबंधन ने एग्रेसिव कैंपेन किया है, वो देखने लायक है। और ख़ास करके पिछले दो दिन से गृह मंत्री अमित शाह और प्रधानमंत्री मोदी तो चुनाव प्रचार से गायब हैं, लेकिन विपक्ष पूरा का पूरा पूरा एकजुट होकर चुनाव में डटा हुआ है, झारखंड में सत्ता बचाने के लिए और महाराष्ट्र में सत्ता हासिल करने के लिए। इस चक्कर में इस बार महाराष्ट्र के चुनाव में जो सबसे बड़ी चीज़ देखने को मिली, जो लोगों ने सोचा नहीं था, वो है भाषा बहुत निचले स्तर की इस्तेमाल हुई। और इसका भी क्रेडिट आपको मालूम है किसको जाता है, इसका क्रेडिट भी योगी आदित्यनाथ को जाता है, जब उन्होंने आकर कहा बटेंगे तो कटेंगे। अब जब इस भाषा का जब उन्होंने इस्तेमाल करना शुरू किया तो सबसे पहले उनके खुद के सहयोगी बड़े अनकंफर्टेबल हो गए। फिर बीजेपी के अंदर भी ऐसे नारों के खिलाफ बगावत सी होनी शुरू हुई, तो प्रधानमंत्री ने अपने हिसाब से एक रहेंगे तो सेफ रहेंगे का नारा दिया, हालांकि वो भी बैकफायर कर गया। अब आखिरी तीन चार दिन में महाविकास अघाड़ी ने कैसे एग्रेसिव कैंपेन किया है, इसका आप एक नज़र आपको दिखाता हूँ। देखिए, ये कल की बात है। कल प्रियंका गांधी नागपुर में रोड शो कर रही थी कांग्रेस के उम्मीदवार के लिए। जब उनका रोड शो आरएसएस के दफ्तर के बाहर से गुजरा तो आरएसएस के दफ्तर के ऊपर कुछ लोग आरएसएस का झंडा फहरा रहे थे, जबकि नीचे इन कांग्रेस के रोड शो में भारत के झंडे फहराए जा रहे थे। प्रियंका गांधी ने बड़े प्यार से, बड़े प्यार से ये जो आरएसएस बीजेपी वाले झंडे दिखा रहे थे, इनकी उतार दी।
बड़े बड़े नारे देते हैं, एक है तो सेफ है। सेफ अंग्रेजी का शब्द है, इसके दो मायने होते हैं अंग्रेजी में। एक तो होता है सेफ जो सुरक्षित होता है, दूसरा होता है सेफ जो तिजोरी होती है। और पूरा देश जानता है मोदी जी कि आपके राज में एक ही सेफ है, अडानी जी, और वही अडानी जी आपकी तिजोरी भी रखते हैं। इनके राज में ना किसान सुरक्षित है, ना मजदूर सुरक्षित है, ना मेरी बहनें सुरक्षित हैं, ना यहाँ के उद्योग सुरक्षित हैं। क्या सुरक्षित है? सिर्फ खोखले नारे देते हैं, चुनाव के समय आ जाते हैं, बड़ी बड़ी बातें करते हैं, चुनाव के बाद।
अब दूसरी तरफ प्रियंका गांधी है तो Rahul Gandhi भी आखिरी दिन कैसे चुप रह सकते हैं। Rahul Gandhi ने आखिरी दिन महाराष्ट्र में और झारखंड में दोनों जगह प्रेस कॉन्फ्रेंस करी। महाराष्ट्र में प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक तिजोरी लेकर Rahul Gandhi पहुंच गए। तिजोरी मतलब सेफ, जिसको इंग्लिश में सेफ कहते हैं, क्योंकि प्रधानमंत्री ने नारा दिया है एक है तो सेफ है, और उसको बदल दिया Rahul Gandhi ने और उस सेफ को दिखाया कि किस तरह से उस सेफ के अंदर मोदी और अडानी जब तक एक साथ हैं दोनों सेफ हैं, उसका मतलब ये है।
असर ये पड़ा इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का कि बीजेपी दिल्ली में बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस करने लगी और Rahul Gandhi की इस हरकत को इमेच्योर देने लगी। मतलब पिछले तीन चार दिन से ऐसा हुआ कि महाविकास अघाड़ी जो जो कर रहा है बीजेपी उस पर जवाब देती रही, बीजेपी और उसके सहयोगी जवाब देते नजर आए, अपनी तरफ से कोई नई चीज़ करते हुए नजर नहीं आई। यानी नैरेटिव महाविकास अघाड़ी सेट करता गया और महायुति जवाब देती। फिर फिर पहुंचे Rahul Gandhi झारखंड। झारखंड में भी उन्होंने रांची में प्रेस कॉन्फ्रेंस की, अपने सारे जो वादे हैं जो घोषणा पत्र में कांग्रेस ने किया वो सारे दोहराए और साथ में ये भी कहा कि जो वादे अब कर रहे हैं वो कैसे पूरे करेंगे। लेकिन यहाँ पर भी Rahul Gandhi का वो विटीनेस जो दिल्ली मुंबई में एक सेफ के जरिए दिखा, रांची में तब दिखा जब उन्होंने फिर एक अडानी के गोदी चैनल को हड़का दिया। अदानी का गोदी चैनल आपको मालूम है कौन सा, एनडीटीवी। बड़े प्यार से वहाँ पर एनडीटीवी की वही हालत की जो प्रियंका गांधी ने नागपुर में संघ के लोगों की की थी।
Sanjay Ranjan follow up.
नीतीश हूँ इंडिया टीवी से। Rahul ji एक
Sanjay
अच्छा sorry
मिनट।
Ranjan.
sorry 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 main बात हिंदी में, क्योंकि मैंने मैंने अंग्रेजी में सवाल अंग्रेजी में पूछा था तो मैं मैंने अंग्रेजी में बोल दिया, हिंदी में भी बोलना है। नहीं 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 चलेगा, बोलना है। देखा ना आपने आपने वो थोड़ी मतलब मीडिया वाली बदमाशी शुरू कर दी। एनडीटीवी के हो? एनडीटीवी? एनडीटीवी? हाँ वही था, एनडीटीवी है, पकड़ लिया देखा। नहीं, एनडीटीवी नहीं चाहता कि मैं हिंदी में बोलूं, जाति जनगणना की बात अंग्रेजी में बोलिए। नहीं देखिए।
अब जब भाषा बीजेपी इतनी नीचे गुजर आई, उतर आई थी, तो महाविकास अघाड़ी ने पिछले चार दिनों में जो सबसे बड़ा बदलाव किया वो किया कि बीजेपी को बीजेपी की भाषा में ही जवाब दिया और सब एक दूसरे को टारगेट कर रहे थे। देखिए, जहां बीजेपी और कांग्रेस एक दूसरे को टारगेट कर रहे थे तो इनके सहयोगी भी अपनी ही सामने वाली पार्टी को टारगेट कर रहे थे। जैसे आपको दिखाता हूं, शरद पवार, शरद पवार सोच सकते हैं, शरद पवार जैसा बुजुर्ग नेता ऐसी भाषा का इस्तेमाल करता था। शरद पवार ने इस बार इतनी कठोर भाषा का इस्तेमाल किया। शरद पवार ने कहा, मेरे अलावा किसी से भी पंगा ले लेना, लेकिन मुझसे नहीं। उन्हें हरा ही नहीं बल्कि पूरी तरह से हराए। ये एक सीधा सीधा अपने भतीजे अजीत पवार को उन्होंने चैलेंज किया कि किसी से भी पंगा ले लेना, मुझसे मत लेना। इसका मतलब जो लोकसभा चुनाव तो अब एक ट्रेलर था, फिल्म अभी बाकी है। वैसे भी कहा जा रहा है कि इस बार शरद पवार अजीत पवार को पॉलिटिकली बिल्कुल ख़त्म करने के पे उतारू हैं, उस तरह से चुनाव लड़ रहे हैं और उनको खुद की सीट जीतने के भी लाले पड़ गए हैं। अब उधर से जाहिर सी बात है अजीत पवार भी कुछ कहें तो अजीत पवार जो है वो लिखते हैं, वो कहते हैं कि क्या आपने कभी प्रतिभा काकी यानी शरद पवार की पत्नी को चुनाव प्रचार करते देखा था? तो अचानक पोते के प्रति इतनी आत्मीयता कैसे दिखाई गई? मुझे समझ नहीं आता, चुनाव के बाद मैं उनसे पूछूंगा।
वो पूछते हैं कि वो है ना कि चाची क्यों चुनाव प्रचार में उतर आई उनके खिलाफ, वो पूछेंगे। शरद पवार ने जो जिस लहजे में धमकी दी है वो दरअसल इस उम्र में किसी ने सोचा नहीं था कि इस, इस तरह की भाषा का इस्तेमाल करेंगे। उधर उद्धव ठाकरे और शिंदे का भी 36 का आंकड़ा चल रहा है। शिंदे आए दिन कुछ बोलते हैं तो उद्धव ठाकरे भी जैसे जैसे चुनाव प्रचार आगे बढ़ता गया उनकी भाषा भी सख्त होती गई। लास्ट में तो उद्धव ठाकरे ने कह ही दिया एकनाथ शिंदे को कि अगर अपने बाप की असली औलाद है तो अपने बाप का नाम इस्तेमाल करो, मेरे बाप का नहीं।
आणि मी मिंधेंना काल ठाण्यात जाऊन आव्हान दिलं होतं, आज तुमच्या साक्षीने देतोय की मिंध्या, तू जर का मर्दाची अवलाद असलास, वाटत तर नाहीच आहे, तर तू तुझ्या वडिलांचा फोटो लावून नावानी मैदानात ये आणि मग मतं नाही जनतेचे जोडे खा. स्वतःमध्ये काही कर्तृत्व नाही, स्वतःमध्ये पात्रता नाही. आणि मला खरंच लाज वाटते की देशाचा पंतप्रधान हा कसा असला पाहिजे. त्याच्यामध्ये काहीतरी ठीक आहे, आपल्या पक्षाचा नसेल, पण माझ्या हिंदुस्थानचे पंतप्रधान आहेत, काहीतरी एक शान पाहिजे त्यांच्यामध्ये. तुम्ही एक तर गद्दारी करून माझी शिवसेना फोडली, ज्या शिवसेनेने तुम्हाला पंतप्रधानपदी बसवण्यासाठी मदत केली ती शिवसेना तुम्ही संपवायला निघालात आणि ज्यांनी ज्यांच्याकडनं तुम्ही ती फोडलीत त्या गद्दारांच्या प्रचाराला त्यांना घेऊन, अरे गद्दारांची फौज माझ्या अंगावरती सोडता, गद्दाराची फौज सोडता, काय पात्रता काय तुमची? कर्नाटकामध्ये गेले होते मोदी तेव्हा त्या महिलांवरती अत्याचार करणाऱ्या प्र-, प्रज्वल रेवण्णाचे हात बळकट करण्याचं आवाहन करतायत. अहो तुम्ही हिंदुत्व नासून टाकले, हिंदुत्व तुम्ही संपवून टाकले, बुरसटलेले हिंदुत्व.
उधर झारखंड में कल्पना सोरेन और हेमंत सोरेन, हेमंत सोरेन से ज़्यादा कल्पना सोरेन जितना एग्रेसिव कैंपेन कर रही थी उतना ही उनकी सभाओं में भीड़ ज़्यादा जुट रही है। इस बार कहा जा रहा है कि अगर कहीं जेएमएम कांग्रेस आरजेडी की सरकार नहीं बन पाती है तो कमज़ोर पड़ी कांग्रेस साबित हो सकती है, वरना जेएमएम ने खास करके कल्पना सोरेन ने कोई कमी नहीं छोड़ी है। इधर अगर मुंबई में, महाराष्ट्र में रितेश देशमुख कांग्रेस के लिए स्टार कैंपेनर के रूप में उभरे हैं, तो उधर झारखंड में कल्पना सोरेन के आगे पूरे जो बीजेपी ने 40 स्टार प्रचारक उतारे थे सब के सब फीके नजर आए। तो ये एक पूरा चुनाव प्रचार का जो एक दौर चला महाराष्ट्र और झारखंड में, जो आज थम गया है, उसका लब्बो लबाब यही निकला कि जैसे क्रिकेट में कहा जाता है कि आखिर के स्लॉग ओवर का इस्तेमाल जो करता है वो टीम जीतती है। अब स्लॉग ओवर में अभी तो लग रहा है कि बहुत बेहतरीन बल्लेबाजी महाविकास अघाड़ी ने की है, लेकिन जब हम ये कहते हैं तो कहीं ना कहीं back of the mind Haryana का चुनाव आ जाता है। आप सब लोग भी यही सोचेंगे कि मैं कह तो रहा हूँ कि ये हो गया वो हो गया, हरियाणा के टाइम भी ऐसा ही कहा था, लेकिन बाद में हुआ क्या। मेरे भी back of the mind Haryana का चुनाव तो है, क्योंकि ये जनता है। पिछले तीन चुनाव में, दो चुनाव में खास करके भारत की जनता ने जिस तरह से मैंडेट दिया है, जिस तरह से चौंकाया है पूरे देश को, पॉलिटिशियन को, सब पत्रकारों को, तो फिर महाराष्ट्र में भी अगर कुछ ऐसा चौंकाने हो जाए, चौंकाने वाला नतीजा आ जाए या झारखंड में कुछ इस तरह का हो जाए तो हैरान नहीं होइएगा। लेकिन जो मैच की मौजूदा ताज़ा स्थिति है उसके हाल पे तो मैं यही कह सकता हूँ कि आखिरी ओवर तो इंडिया गठबंधन के नाम रहा है। अब मैच का रिजल्ट क्या होता है ये तो तेईस तारीख को पता लगेगा, लेकिन जो मैच का दिन है असली बीस तारीख को, उस दिन कौन अपने खिलाड़ियों को घर से निकालकर पोलिंग बूथ तक ज़्यादा लाता है वो सबसे अहम है। और इस चीज़ के लिए संघ और बीजेपी नो डाउट, इसमें कोई दो राय नहीं है कि जितने उनके अपोजिशन में है उनसे आगे रही है हमेशा। हरियाणा में भी इसमें आगे थी। अब हरियाणा से कांग्रेस कह तो रही है कि हमने बहुत कुछ सीखा। हरियाणा में जैसे एक ही इंसान पर सब कुछ छोड़ दिया था, महाराष्ट्र और झारखंड में, खास करके महाराष्ट्र में कांग्रेस ने ऐसा नहीं किया। कांग्रेस ने अपने सभी सीनियर लीडर उतार दिए थे और सबको पॉकेट्स दिए थे। पूरे प्रदेश में प्रचार करने के लिए नहीं भेजा था, सबको पॉकेट्स दिए थे, कुछ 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 पॉकेट्स दिए थे और सभी सीनियर नेताओं ने बिहाइंड द कैमरा रहकर वहां पर काम किया, ज़मीनी काम किया। कैमरे पे सामने आने के बजाय उन्होंने ज़मीन पे काम किया और जितना उनको एरिया दिया उस एरिया में वो डटे रहे। ये सबक कह रही है कांग्रेस कि हमने हरियाणा से सीखा और इसको इम्प्लीमेंट किया। अब अगर ये सबक सीख लिया है और इसको सही कांग्रेस ने अगर इम्प्लीमेंट किया है तो जाहिर सी बात है फिर दिखना भी चाहिए कि 20 तारीख को उनके लोग या उनको वोट करने वाले ज़्यादा तादाद में घरों से निकले और 23 तारीख को वो नतीजों में कन्वर्ट हो जाए। लेकिन अगर ये सब हवाई बातें हैं, फिर से हरियाणा जैसा कुछ हो जाएगा, फिर तो कांग्रेस को वाकई में बहुत बहुत ज़्यादा नए सिरे से सोचना पड़ेगा और उद्धव ठाकरे और शरद पवार को अब आगे की राह बहुत मुश्किल हो जाएगी अगर मन माफिक नतीजे नहीं आए। फिलहाल इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। अगर आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में अपनी राय, अपने आपके सजेशन और आपके विचार क्या है वो ज़रूर लिखिएगा। नमस्कार।